अगर तुम्हारी उम्र हो सिर्फ 23-24 साल और हाथ में हो 11 लाख की पूंजी, तो तुम क्या कुछ कर सकते हो। आज सुबह अखबार पढ़ते पढ़ते मुझे यही ख्याल आया कि अगर मैं एक आम लड़की होती आज के दिन 23-24 साल की और मेरे हाथ में मेरी सेविंग्स होती 11 लाख रुपए की, तो मैं कैसे खर्च करती, उसको कैसे बढ़ाती या उससे क्या करती। मैं हूं Anupma Chandra, ex I S allied officer, और आप मुझे देख रहे हैं मेरे चैनल Anupma Chandra IAS पर, जिसमें मैं सिखाती हूँ कि आप UPSC टॉपर कैसे बने। तो एक भी वीडियो मेरा मिस मत करना। तो UPSC Aspirants, इससे पहले कि मैं बताऊं कि मेरे दिमाग में क्या क्या आ रहा है, थोड़ा कमेंट्स में तुम लोग बताओ कि कोई एडवाइस दो मुझे कि मैं इस 11 लाख रुपए को कैसे खर्च करूं, कैसे इन्वेस्ट करूं, कैसे ग्रो करूं। तो तुम्हारे हिसाब से क्या चीज इंपॉर्टेंट है अपना एक बिजनेस करने के लिए? तो मुझे पता है 100 में से 99 लोग यही कहेंगे कि भाई डिग्री से ज्यादा कॉन्फिडेंस और एटीट्यूड इंपॉर्टेंट है। तो क्या तुम्हारे पास वो कॉन्फिडेंस और वो एटीट्यूड है? चलो मान लेते हैं कि हमने 11 लाख रुपए से एक रेस्टोरेंट शुरू किया, तो रेस्टोरेंट के लिए क्या जरूरी है कि हम एक्सेलेंस को परस्यू करें, यानी हमारा रेस्टोरेंट सबसे अच्छा होना चाहिए, कोई प्रॉब्लम आए तो उसे सॉल्व कर सकें, कोई सेटबैक आए तो उससे हम डरे नहीं। अगर ये तीन चीजें आपके पास हैं तो आप कहेंगे कि मैम इसमें क्या है, अगर ये तीन चीजें हैं तो रेस्टोरेंट क्या, यूट्यूब चैनल हो, चाहे कोई डिजिटल कंपनी हो, चाहे कोई एजुकेशन कंपनी हो, कोई भी चलाई जा सकती है। और अगर मैं आपको कहूं कि एक जगह है वर्ल्ड की बेस्ट ट्रेनिंग की जगह, जहां पर ये सब कुछ आपको सिखाया जाता है, और सिखाया ही नहीं जाता, फ्री में सिखाया जाता है कि यहां तक कि आपको पे भी किया जाता है, तो आप क्या कहोगे? लेते एक छोटा सा ब्रेक और उसके बाद मैं बताऊंगी कि ये कौन सी ट्रेनिंग एकेडमी है जो आपको ऐसे एटीट्यूड्स दे रही है कि आप जिंदगी में कुछ भी कर सकते हैं। तो stay tuned and don't forget to like and subscribe to my channel. Welcome back. तो ऐसी ट्रेनिंग, ऐसी एकेडमी का रास्ता अब खुल गया। अगर तुम Agnipath scheme में सिलेक्ट हो जाते हो तो तुम्हें ऐसी ट्रेनिंग मिलती है, साथ में पेमेंट भी। जब आपका टर्म पूरा हो जाता है तो आपको एक 11 लाख रुपए की पूंजी भी मिलती है। तो Agnipath scheme में अगर तुम सेलेक्ट होते हो तो तुम जो सेना के लिए कर रहे हो, जो देश के लिए कर रहे हो, वो तो अलग है, लेकिन कुछ एटीट्यूड्स तुम ऐसे सीख लोगे, गारंटीड है, ये बात तय है कि वो एटीट्यूड्स तुम्हें जिंदगी भर काम आएंगे। सबसे पहला एटीट्यूड है डिसिप्लिन। आर्मी की किसी भी ट्रेनिंग में डिसिप्लिन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और एक बार डिसिप्लिन की आदत पड़ जाए, यानी किस समय उठना है, किस समय खाना है, किस समय सोना है, कितनी मेहनत रोज करनी है कंसिस्टेंटली, ये आदत पड़ जाए तो जिंदगी में कुछ ऐसा नहीं है जो तुम फतेह नहीं कर सकते। दूसरा एटीट्यूड मिलता है कॉन्फिडेंस।
आर्मी की ट्रेनिंग से आप इतने कॉन्फिडेंट हो जाते हो कि मैं कहती हूँ कि अगर आप उसके बाद किसी भी इंटरव्यू में अपीयर करोगे तो टॉप करना निश्चित है। तीसरी चीज़ है प्रॉब्लम सॉल्विंग का एटीट्यूड, यानी कि जब कोई प्रॉब्लम सामने आती है हम भागते नहीं हैं। आर्मी में भागने का ऑप्शन नहीं होता है, आप सीखते हैं वहीं की वहीं उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। सोचो कितना बड़ा स्किल है, प्रॉब्लम से डरने के बजाय उसको फेस करना। और चौथा जो मुझे लगता है कि बहुत ही अमेजिंग स्किल है जो आपको मिलता है वो है एक्सेलेंस। आर्मी की ट्रेनिंग में हर एक कैंडिडेट को एक्सेल करना सिखाया जाता है, कोई ऑप्शन ही नहीं है, एक्सेल करना ही है, परफेक्शन के पास पहुंचना ही है। और सोचो अगर ये एटीट्यूड ले लिया तो जिंदगी में हर चीज में एक्सेल करने की आदत पड़ जाएगी, कैसे नहीं सफलता आपको मिलेगी। और अब एक फन फैक्ट, मजे की बात भी बता दूं आपको। By the way, UPSC civil services के एग्जाम को क्रैक करने के लिए भी ये चार एटीट्यूड लगते हैं। बाकी के तुम खुद समझदार हो, इशारा समझ गए होगे। लेकिन सिर्फ एक ही शर्त है कि तुम पूरी लगन के साथ इस स्कीम, इस प्रोग्राम का पार्ट बनो, इस ट्रेनिंग को कंप्लीट करो, दुनिया भर की अपॉर्चुनिटीज तुम्हारे लिए खुल जाएंगी। और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करो, वरना तुम मिस आउट कर दोगे ऐसी इंफॉर्मेशन पे जो आपको कोई और नहीं देता।